नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक बहुत ही विचित्र साधना के बारे में, यानी अदृश्य करण यक्षिणी साधना। यह एक ऐसी साधना है जिसका प्रयोग करके मित्रों आप अदृश्य होने की शक्ति प्राप्त कर सकते हैं, यानी गायब होने की शक्ति प्राप्त कर सकते हैं। इस साधना को कैसे करना है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको मंत्र बताता हूँ। मंत्र है ओम नमः अदृश्य यक्षिणी स्वाहा। ओम नमः अदृश्य यक्षिणी स्वाहा। दोस्तों यह मंत्र है, इसे नोट कर लीजिए। और विधि क्या है वह मैं आपको बता देता हूँ। कृष्ण पक्ष की अमावस्या से लेकर पूरे एक मास तक, यानी एक महीने तक इस मंत्र का एक हज़ार बार जप प्रतिदिन करें और दो हज़ार मंत्र से घी का हवन अंतिम दिन करें हवन कुंड में। हवन के लिए लकड़ी नीम की होनी चाहिए। हवन की राख अपने माथे पर लगाएं तो आप देखेंगे कि आप अदृश्य हो जाएंगे, यानी आप गायब हो जाएंगे। आप तो सबको देखें, आपको कोई ना देख सकेगा। इस हवन कुंड की राख के द्वारा जब मस्तक से राख उतार देवे फिर आप पहले जैसे हो जाएंगे। समझ गए मित्रों? मित्रों यह बहुत ही दुर्लभ, बहुत ही आसान साधना है। इसका प्रयोग करिए, आपको लाभ अवश्य मिलेगा। किंतु दोस्तों इस इस बात का ध्यान रखें कि आपको रक्षा मंत्र का पाठ अवश्य कर लेना है। मैं रक्षा मंत्र दे दूंगा और सर्वप्रथम आपको मित्रों रक्षा मंत्र का 108 बार जाप करके ही यह साधना प्रारंभ करनी है। उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए वीडियो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, घंटी जरूर दबाएं।